Afternoon Sudeep Chakraborty, Khushboo, Himanshu Kumar ji, good afternoon everybody, good afternoon. कैसे हैं आप सभी लोग? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून। मैं ठीक हूँ बिल्कुल, आप लोग बताइए कैसे हैं? सुदीप मैं भी ठीक हूँ। तो बेटा मैं क्वेश्चन करा रहा था, कितने क्वेश्चन करा दिए थे बेटा मैंने आपको? कितने क्वेश्चन करा दिए थे बेटा? टू। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे बेटा। थर्ड क्वेश्चन ये है, हाउसिंग पर किए गए खर्च तथा शिक्षा पर किए गए खर्च का अनुपात। यानी कि हाउसिंग कहाँ है, ये रहा हाउसिंग। एजुकेशन कहाँ है, ये रहा एजुकेशन। बेटा जो रेशो ध्यान देंगे percentage का होगा वही रेशो बेटा खर्चे का होगा। हाउसिंग पर कितना खर्च किया गया, पंद्रह परसेंट बेटा। और बेटा ध्यान देंगे एजुकेशन पे कितना खर्च किया गया, बारह परसेंट। तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, पांच अनुपात चार है कहीं बेटा? बिल्कुल है, D option is right. Ahana Singh good afternoon बेटा, बोलो। हिमांशु कुमार क्लियर, खुशबू क्लियर, समृद्ध बोलो बेटा। हाउसिंग पर किए गए खर्च, हाउसिंग पर किया गया खर्च कितना है, पंद्रह परसेंट। और शिक्षा पर किए गए खर्च, शिक्षा पर कितना है, बारह परसेंट। पंद्रह अनुपात बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, पांच अनुपात चार। एकदम क्लियर बेटा। हिमांशु वर्मा जी क्लियर, खुशबू क्लियर, अभिषेक बोलो बेटा क्लियर, क्लियर। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट बेटा। देखो निम्न में से किस मद पर अधिकतम रुपया खर्च किया गया? बताओ सबसे ज्यादा रुपया किस पे खर्च किया गया? जिसका percentage सबसे ज्यादा होगा उस पर बेटा सबसे ज्यादा रुपया खर्च किया जाएगा। तो बेटा सबसे ज्यादा percentage इसका है, यानी कि ट्वेंटी थ्री परसेंट। ट्वेंटी थ्री परसेंट किसका है बेटा? फूड का। सबसे ज्यादा खर्च किस पे किया गया बेटा? खाने पे किया गया, फूड पर। A option is right, A option is right. बोलो clear? Sudeep Chakraborty clear, good evening बेटा, गुड इवनिंग। खुशबू क्लियर।
दिल से क्लियर। चलो नेक्स्ट बेटा ध्यान देंगे। यदि वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में परिवार का सभी मदों पर कुल खर्च छियालीस हजार रुपए हो तो बताएं इस वर्ष परिवार की बचत कितनी है। बेटा ध्यान देंगे, बचत है कहीं सेविंग, ये रही बेटा पंद्रह परसेंट। सभी मदों पर कुल खर्च कितना है, छियालीस हजार रुपए। ध्यान देंगे, यानी कि सौ परसेंट बेटा किसके बराबर है, छियालीस हजार रुपए के बराबर है, कल बताया था। तो बेटा एक परसेंट की वैल्यू क्या होगी, एक परसेंट की वैल्यू चार सौ साठ रुपए होगी बेटा। हमें सेविंग पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकालनी है, पंद्रह परसेंट की वैल्यू चार सौ साठ गुणा पंद्रह, ध्यान देंगे पंद्रह छिक्के नब्बे, पंद्रह चौका साठ, सिक्सटी नाइन हंड्रेड है बेटा कहीं सिक्सटी नाइन हंड्रेड बिल्कुल है बेटा, C option is right. Ahana Singh clear, Sudeep Chakraborty, Aditi Srivastava, Prachi clear, Abhishek, Khushboo, Himanshu Verma, Himanshu Kumar, Samriddh Jaiswal एकदम क्लियर। चलो ध्यान दो नेक्स्ट, चकाचक क्लियर। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे, ये है देखो ए एक्सपेंडिचर ऑन फूड, ये लिख लो बेटा। ए किस पे खर्चा हुआ, फूड पर। ये मैं बेटा बार बार छोटा सा डायग्राम बना लो आप, छोटा सा डायग्राम बना लो, ये फूड पे बेटा। बी किस पे, एक्सपेंडिचर ऑन हाउस रेंट, ये बेटा हाउस रेंट। तीसरा सी किस पे, एक्सपेंडिचर ऑन इंटरटेनमेंट, बेटा ध्यान रखना ये इंटरटेनमेंट। सी, सी किस पे है बेटा, सी हो गया। डी किस पे है, एजुकेशन, एजुकेशन। ई किस पे है बेटा, ध्यान देंगे medical and miscellaneous, medical and miscellaneous. और बेटा एफ कितना है, deduction toward provident fund, PF से। बेटा मैंने आपको बता दिया, ये डायग्राम छोटा सा आप लोग बना लो, ये डायग्राम छोटा सा आप लोग बना लो बेटा। देखो ये डायग्राम अपनी कॉपी बना लो, मैं तो यहीं से देख लूंगा बार बार, मुझे वैसे याद भी रहेगा। ए फूड है, ध्यान रखना आप लोगों से पूछूंगा। B H R house rent है, ये इंटरटेनमेंट, ये एजुकेशन, ये मेडिकल, ये प्रोविडेंट फंड बारह परसेंट, इन सब का सम बेटा हंड्रेड परसेंट बैठेगा। तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे क्या क्या दिया है हमें, टोटल मंथली इनकम फैमिली की तैतीस हजार छह सौ पचास, यानी कि बेटा सौ परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, तैतीस हजार छह सौ पचास। सौ परसेंट की वैल्यू बेटा तैतीस हजार छह सौ पचास है, और बेटा हम एक परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो तैतीस हजार छह सौ पचास बट्टे सौ काट देंगे बेटा, पांच छिंग तीस, कितना बचेगा ध्यान देंगे तीन, पांच सत्ते पैंतीस, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो। एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई बेटा? छह सौ तिहत्तर बट्टे दो रुपए। ये बात आपको ध्यान रखनी है। बोलो बेटा, यहाँ तक सभी बच्चे बोलो क्लियर। सौ परसेंट की वैल्यू हमें बेटा तैतीस हजार छह सौ पचास रुपए दे रखी है, तो एक परसेंट की वैल्यू तैतीस हजार छह सौ पचास बट्टे सौ, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो रुपए। बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो यहाँ तक क्लियर। हिमांशु वर्मा, सुदीप, आहाना, अदिति, अभिषेक, खुशबू, सुदीप। अब ये ध्यान रखनी है बेटा आपको ये बात। हिमांशु वर्मा जी, ये टोटल हमें दिया है जो मंथली, वो तैतीस हजार छह सौ पचास दिया है मंथली इनकम, और ये मंथली इनकम इतनी जगह बटी हुई है सौ परसेंट में, तो सौ परसेंट की वैल्यू तैतीस हजार छह सौ पचास है बेटा, तो एक परसेंट की वैल्यू तैतीस हजार छह सौ पचास बट्टे सौ, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो। बोलो बेटा हिमांशु वर्मा क्लियर? यहां तक बोलिए बेटा जल्दी से। क्लियर बेटा। नेक्स्ट ध्यान देंगे आप। चलो देखो प्रतिमाह किराया कितना है। अब किराया कौन सा था बेटा, देखो आप ध्यान दो, ये किराया हमारा अठारह परसेंट था, अठारह परसेंट हमारा किराया था बेटा, तो ये हमारा हाउस रेंट था अठारह परसेंट। एक परसेंट की वैल्यू मैंने छह सौ तिहत्तर बट्टे दो बताई, तो अठारह परसेंट की वैल्यू क्या होगी, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा अठारह, दो नीम अठारह, नौ सत्ते तिरसठ है कोई बेटा, नौ सत्ते तिरसठ ना, हाँ नौ सत्ते तिरसठ है कहीं बेटा, कहीं गलती है क्या बेटा, कहीं चेक कर लो एक बार। बी अठारह परसेंट, ये तीन है, तीन है, छह सौ तिहत्तर, नौ तिया सत्ताईस है कहीं, छह हजार सत्तावन, छह हजार सत्तावन रुपया बेटा, छह हजार सत्तावन। बोलो बेटा क्लियर। देखो एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, और रेंट कितना है बेटा हमारा, किराया कितना है अठारह परसेंट, तो अठारह परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा अठारह, दो से काटा नौ, यानी कि हो गया छह हजार सत्तावन रुपए। आहाना बोलो बेटा क्लियर। आहाना बेटा एक परसेंट की वैल्यू मैंने अभी पीछे निकाली है छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, और हाउस रेंट कितना है अठारह परसेंट। ये डायग्राम बना लो, मैं बोल चुका हूं अपनी कॉपी पर। अठारह परसेंट की वैल्यू बेटा हो गया छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, दिल से क्लियर खुशबू, दो से नौ, नौ से मल्टीप्लाई किया छह हजार सत्तावन, छह हजार सत्तावन। सही कर लेना बेटा इसको, ये यहाँ से जीरो ये हटा लेना ये।
क्लियर। अगला क्वेश्चन, प्रोविडेंट फंड के रूप में वार्षिक बचत कितनी है? प्रोविडेंट फंड ये है बेटा पीएफ, ये पीएफ बारह परसेंट है, तो एक परसेंट मैंने क्या बताया छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, तो बारह परसेंट क्या होगा बेटा? ध्यान देंगे, वार्षिक पूछा ये मंथली है, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा बारह। अब ये बेटा मंथली है, देखो ये मासिक दिया है और पूछा कितना है हमें वार्षिक, तो बेटा बारह से मल्टीप्लाई इसको और कर देंगे। ये एक महीने का है, बारह दो छह के बारह, छह तिया अठारह, छह सत्ते बयालीस और एक तैतालीस, छह छिंग छत्तीस और चार चार हजार अड़तीस गुणा बारह, बारह अट्ठे छियानवे, बारह तिया छत्तीस और नौ पैंतालीस, चार बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस चार सौ छप्पन है कहीं बेटा, अड़तालीस चार सौ छप्पन, ए ऑप्शन इज राइट, बिल्कुल सही सुदीप, यू आर राइट बेटा। ये पूरा हमारा एक महीने का निकला है। एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो है, तो बारह परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा बारह, ये एक महीने का, और एक साल में बारह महीने होते हैं, वार्षिक निकालना है, ध्यान रखना। तो वार्षिक का मतलब बारह से मल्टीप्लाई। हिमांशु वर्मा एकदम क्लियर, बोलो बेटा क्लियर। आहना सिंह क्लियर, बहुत अच्छा। बस यही ध्यान रखना है कि वार्षिक है या मासिक है, मंथली है या एनुअली है। क्लियर, कॉपी करते जाना बेटा। अगला क्वेश्चन, किराया तथा प्रोविडेंट फंड में कटौती के बाद परिवार की मासिक आय कितनी है? किराया, ये किराया, प्रोविडेंट फंड, ये पीएफ, इनके बाद ये अठारह और बारह कितना हो गया तीस, तीस परसेंट के बाद कितना बचा सत्तर, टोटल सौ परसेंट है, सौ में से ये निकाल दो, किराया और पीएफ अठारह बारह तीस, कितना बचा सत्तर परसेंट बचा। सत्तर परसेंट की वैल्यू निकाल दो, आपको पता है बेटा सौ परसेंट की वैल्यू हमारी कितनी थी, एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा सत्तर गुणा सत्तर, कर सकते हो काट पीट यहाँ पे। देखो ऐसे करोगे, सात या इक्कीस, सात या इक्कीस, सात सौ उनचास और दो इक्यावन, इक्यावन सात छिंग बयालीस और पांच, बयालीस और पांच सैतालीस बट्टे दो, दो से काट दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, दो पंजे दस, दो पंजे दस, दो पंजे दस, तैतीस पांच सौ पचपन है कहीं बेटा, तेईस पांच सौ पचपन। बेटा सौ परसेंट जोड़ने पर नहीं मिलता समृद्ध, क्वेश्चन गलत है। जोड़ने पर सौ परसेंट नहीं मिलेगा तो क्वेश्चन गलत है। समृद्ध जायसवाल, कोई भी आंसर टिक कर देना, नंबर मिल जाएगा आपको। कल भी बताया था बेटा मैंने, जोड़ने पर ये पूरा सौ परसेंट नहीं आता तो बेटा कोई भी आंसर टिक कर देना, आंसर मिलेगा। हाँ खुशबू बोलो, खुशबू बोलो बेटा।
हाँ बेटा you are right, you are right Khushboo. चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे बेटा। परिवार द्वारा भोजन तथा मनोरंजन को कितना खर्च किया गया? भोजन तथा मनोरंजन, ये फूड है, भोजन और ये मनोरंजन है, ध्यान रखना। इंटरटेनमेंट बताया था पच्चीस सौ नौ चौंतीस, एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो कितनी है? पच्चीस सौ नौ चौंतीस, चौंतीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा सत चौंतीस, दो से कट गया सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन है कहीं, ग्यारह चार सौ इकतालीस, answer B option is right, बिल्कुल सही सुदीप चक्रवर्ती, बिल्कुल सही सुदीप चक्रवर्ती। हाँ देखो अहना, हमें बोला है फूड और एंटरटेनमेंट, ये फूड 25% है, एंटरटेनमेंट 9% है, 25 और 9 34% की वैल्यू निकालनी है, एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो है बेटा, तो चौंतीस परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा चौंतीस, दो से काटा सत्रह, ग्यारह हजार चार सौ इकतालीस। बोलो अहाना क्लियर? क्लियर बेटा। चलो अगर परिवार में कोई भी बच्चा ना हो तो बताएं उस दशा में परिवार की बचत प्रोविडेंट फंड को मिलाकर कितनी होगी? देखो कोई बच्चा नहीं होगा तो एजुकेशन पे कोई भी पैसा नहीं जाएगा। देखो परिवार में बेटा कोई भी बच्चा नहीं होगा तो बेटा एजुकेशन पे कोई भी पैसा नहीं जाएगा, और बेटा एजुकेशन पे कोई नहीं जाएगा तो वो पूरा पैसा बचेगा, यानी कि ये पैसा था एजुकेशन का। और क्या बोला है, प्रोविडेंट फंड को मिलाकर कितनी बचत होगी, ये हमारा पीएफ का था बेटा, ये हमारा पीएफ का था। अब आपको हम बता दें ये कितना बताया था हमने आपको, एक परसेंट की वैल्यू, एक परसेंट की वैल्यू छह सौ तिहत्तर बट्टे दो, ये बेटा तेईस और <clears throat> तेईस और बारह कितना हो गया, पैंतीस, पैंतीस परसेंट बेटा, पैंतीस।
बोलो बेटा, अब मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे इस क्वेश्चन को जैसे हमें अब सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे। यहां से आप एक काम करिए, दो से मल्टीप्लाई यहाँ कर दो, दो से यहाँ कर दो, सत्तर हो गया। ये छह सौ तिहत्तर गुणा सत्तर बट्टे दो, दो दूनी चार, ये चार हो गया सात से, सात या इक्कीस, सात सौ उनचास और दो इक्यावन, देख रहे हैं, सात छिंग बयालीस और पांच सैतालीस, जीरो बट्टे चार, चार एकम चार, चार एकम चार, तीन बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, तीन, चार सत्ते अट्ठाईस, ग्यारह हजार सात सत्ताईस पचास, ये आएगा बेटा ग्यारह ट्रिपल सेवन पॉइंट फाइव है बेटा कहीं, बिल्कुल है, डी ऑप्शन इज राइट बेटा। ये कैलकुलेशन के तरीके होते हैं बेटा। जैसे मैंने क्या किया, यहाँ पे नीचे दो था, मैंने दो से मल्टीप्लाई यहाँ, दो से यहाँ, ये सत्तर हो गया, ये चार हो गया, सात से मल्टीप्लाई इजीली कर सकता हूँ, बट्टे चार, अब चार से डिवाइड कर सकता हूँ आराम से, अब चार से पूरा डिवाइड कर सकता हूँ। अदिति ये बस दो से मल्टीप्लाई कैलकुलेशन को इजी करने के लिए, बाकी आप कर सकते हो तो कर सकते हो मल्टीप्लाई करके। अदिति बेटा बस कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए किया है बेटा मैंने, ये एकदम क्लियर है गुरुजी। सुदीप चक्रवर्ती, अदिति क्लियर बेटा, अदिति क्लियर, आहना एकदम क्लियर। तो मल्टीप्लाई में दिक्कत हो जाती बेटा, दो से काट देते, सत्रह पॉइंट पांच को मल्टीप्लाई करेंगे टाइम लगेगा। अब बेटा बिल्कुल टाइम नहीं लगा। अदिति सत्तर हो गया, सत्तर से आराम से सात से मल्टीप्लाई करता हूँ, एक जीरो लगा दिया, बट्टे चार, चार से डिवाइड हो गया आराम से। लेकिन जब मैं दो से काटूंगा सत्रह पॉइंट पांच तो यही आंसर आएगा, ये मत सोचना कि ये आंसर नहीं आएगा। लो आप अपने घर कर लेना बेटा, छह सौ तिहत्तर बट्टे दो गुणा पैंतीस, दो से काटा सत्रह पॉइंट पांच, मल्टीप्लाई कर लेना घर पे जाके बेटा, यही आएगा सत्रह पॉइंट पांच। चलो बेटा नेक्स्ट ये है, in a pie chart given here so expenditure obtained by a family on various item, their saving which amount eight thousand, saving दिया एट थाउजेंड, ध्यान देखना बचत इन ए मंथ महीने में। Study the chart and answer the following question. बचत, बचत कितनी है देखो यहाँ पर साठ पर साठ degree. अब बेटा ये degree में ध्यान देना, अब बेटा ये degree में है, ये ध्यान देना सब स्टूडेंट, बस ये बात ध्यान रखनी है, degree में है या percentage में। तो ये साठ degree की वैल्यू हमें क्या दे दी, साठ degree की वैल्यू हमें क्या दे दी बेटा, आठ हजार रुपए। यही बात आपको ध्यान रखनी है कि साठ degree, ये पूरा तीन सौ साठ degree होगा बेटा, यानी कि पूरा ये तीन सौ साठ degree होगा। अब तीन सौ साठ degree नहीं होगा तो बेटा गलत हो जाएगा।
Thank you Samriddh, thank you Samriddh. तो बेटा ये 60 degree की वैल्यू 8000 रुपए हो गई। ये पूरा 360 degree होगा, percentage होता है तो 100% होता है और degree होता है तो बेटा 360 degree होता है। तो बेटा ये 360 degree है। शिक्षा पर कितना खर्च हुआ, शिक्षा कहाँ है, एजुकेशन, ये रहा बेटा 30 degree. तो बेटा हमें पता है 60 degree की वैल्यू कितनी है बेटा, 8000 है। 60 degree की वैल्यू 8000, 30 degree की वैल्यू निकालेंगे, आधा कर दो बेटा, आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 4000, 4000 है कहीं बेटा, बिल्कुल है। C option is right, C option is right. बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो क्लियर, एक बार सभी बच्चे बोलेंगे दिल से क्लियर। देखो बेटा ध्यान दो, आहाना हमें दिया है पीछे 60 degree की वैल्यू, देखो ये रही 60 degree की वैल्यू, सेविंग 60 degree 8000 के बराबर दी है, सेविंग का अमाउंट 8000 रुपए। एजुकेशन पर कितना खर्च किया गया, एजुकेशन पर बेटा 30 degree है, 60 degree की वैल्यू 8000, तो 30 degree की वैल्यू कितनी हो गई, 4000। बेटा ये एक बट्टे दो। Thank you Sudeep. चलो अगला देखो, भोजन तथा बचत पर किए गए खर्चों का अनुपात। भोजन ये रहा बेटा, बचत ये रही, भोजन तथा बचत पर किए गए खर्चों का अनुपात 120 degree और बेटा ये 60 degree, काट दो, दो अनुपात एक, दो अनुपात एक, बी ऑप्शन इज राइट। भोजन तथा सेविंग पर किए गए खर्चों का अनुपात दो अनुपात एक। बोलो क्लियर, मजा आ गया सर, थैंक यू बेटा। अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे, परिवार के द्वारा महीने में कुल खर्च बताएं। कुल खर्च तो सेविंग को छोड़ के खर्च होगा, ये हमारी सेविंग है, सेविंग है 60 degree, 360 degree टोटल बताया था, जिसमें से 60 degree बचत है, तो खर्चा कितना हो गया 300 degree. हमें बेटा 300 degree की वैल्यू निकालनी है। अब आपको पता है कि 60 degree की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें, 60 degree की वैल्यू बेटा हमें 8000 रुपए दे रखी है, सही है। अब हमें 300 degree की वैल्यू निकालनी है, 300 इसका कितने गुना है बेटा, 5 गुना, इसका 5 गुना कर दो, 8000 गुणा 5, आठ पंजे चालीस, चार हजार, चार हजार।
बोलो क्लियर बेटा? चार हजार आना चाहिए, पांच से मल्टी, हाँ, चालीस हजार, सॉरी चालीस हजार, चालीस हजार बेटा, बिल्कुल क्लियर, चालीस हजार। प्राची क्लियर, प्रखर मिश्रा, खुशबू, सुदीप, हिमांशु वर्मा, हिमांशु कुमार, अभिषेक, अहाना, अभिराज, बोलो बेटा जल्दी से। मधु क्लियर, एकदम clear sir, Himanshu Verma clear, Khushboo एकदम क्लियर सर। चलो अगला क्वेश्चन देखो बेटा, ये क्या है? हाउसिंग से भोजन पर कितना अधिक व्यय, व्यय हुआ? हाउसिंग ये रहा, भोजन ये रहा, हाउसिंग से भोजन पर कितना अधिक खर्च हुआ? ये 105 degree है, ये 120 degree है। भोजन पर कितना ज्यादा खर्च हुआ? 15 degree. हमें 15 degree की वैल्यू निकालनी है। 120 degree माइनस 105 degree कितना हो जाएगा बेटा? 15 degree. अब हमें पता है कि 30 degree की वैल्यू, सॉरी साठ, 60 degree की वैल्यू बेटा हमें 8000 रुपया दे रखी है, बताया था बचत। तो बेटा हमें 15 degree की वैल्यू निकालनी है, कितना है इसका? एक बट्टे चार है, देख लो, चार से भाग देंगे 60 को 15 आएगा, चार से भाग दे दो बेटा, एक बट्टे चार से कितना आ जाएगा? 2000। 2000 है कहीं बेटा answer? C option is right, बिल्कुल अहाना। बोलो बेटा क्लियर, सभी बच्चे बोलो क्लियर, क्लियर, क्लियर अहाना। चलो नेक्स्ट लो, ये हमें दिया है, देखो क्या दिया है। The pie chart given here shows the amount of money spent on various sports by a school administration in a particular year. Observe the pie chart and answer the questions based on this graph. ध्यान देंगे बेटा, समझो ये हमें कोई स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है, 45 degree फंड जाता है बेटा फुटबॉल पर, हॉकी पे जाता है 100 degree, क्रिकेट पे जाता है 160 degree, बास्केटबॉल पे जाता है बेटा 20 degree और टेनिस पे जाता है बेटा 35 degree. टेनिस पे जाता है बेटा 35 degree. क्वेश्चन को पढ़ना है और आंसर देना है। यदि फुटबॉल पर किया गया खर्च 9000 रुपये है, कहाँ है फुटबॉल? ये रही बेटा फुटबॉल। 45 degree की वैल्यू हमें क्या दे दी? नौ हजार, नौ हजार रुपया।
ध्यान देना बेटा। तो बताएँ हॉकी पर फुटबॉल से कितना अधिक खर्च हुआ? 45 degree की वैल्यू 9000, एक degree की वैल्यू 45 दूनी नब्बे, दो सौ रुपया। तो क्या पूछा गया है, हॉकी पर फुटबॉल से कितना अधिक खर्च हुआ? हॉकी पर फुटबॉल से कितना अधिक खर्च हुआ? 100 माइनस पैंतालीस कितना हो गया? पचपन, पचपन degree. ये हो गया हमारा 200 गुणा पचपन, दो पंजे दस, दो पंजे दस और एक ग्यारह, ग्यारह हजार रुपया है कहीं बेटा? A option is right. Thank you बेटा आहाना, thank you. आहाना जी लिख रहे हैं सर मुझे math में बहुत प्रॉब्लम होती थी, आपसे पढ़ने के बाद बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। Thank you बेटा, thank you Ahana. Prachi single clear. सभी बच्चे बोलो बेटा यहां तक क्लियर? यस ट्रू बात है सर, thank you Prachi. समृद्ध मस्त कलंदर, बहुत अच्छा। समृद्ध कहां से बर्ड निकाल के लाते हो, मस्त कलंदर है। चलो अगला क्वेश्चन बेटा, यदि फुटबॉल पर नौ हजार रुपए खर्च किया गया तो क्रिकेट पर कितना खर्च किया गया? अब बेटा वही पहले वाला क्वेश्चन है, फुटबॉल पर 45 degree है, 45 degree बेटा किसके बराबर है? नौ हजार रुपए के बराबर। एक degree की वैल्यू बेटा कितनी हो गई? दो हजार रुपया। तो बताओ क्रिकेट पर कितना खर्च हुआ? क्रिकेट पर कितना है बेटा? 160 degree देख रहे हैं, 160 degree किसके बराबर होगा? दो हजार इंटू वन सिक्सटी, वन सिक्सटी ध्यान देंगे कितना हुआ? <clears throat> तीन लाख बीस हजार है कहीं बेटा? बत्तीस हजार, पैंतालीस दो नब्बे, दो सौ, दो सौ, एक जीरो कम कर दो, एक जीरो कम कर दो बेटा, एक जीरो कम कर दो, दो सौ गुणा एक सौ साठ, बत्तीस हजार है कहीं बेटा? बत्तीस हजार। C option is right. Sudeep बिल्कुल सही, प्राची सिंगल बिल्कुल सही। बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो क्लियर। अहाना, अभिराज, अभिषेक, मधु, राजू, रोहन, हिमांशु वर्मा, हिमांशु कुमार, एकदम क्लियर है गुरुजी। चलो नेक्स्ट, यदि फुटबॉल पर किया गया खर्च नौ हजार रुपए हो तो बताओ सभी खेलों पर कितना खर्च किया गया? फुटबॉल पर किया गया खर्च कितना बेटा? 45 degree. इसका मतलब 45 degree की वैल्यू हमारे पास किसके बराबर है बेटा? नौ हजार रुपए के बराबर। एक degree की वैल्यू बेटा किसके बराबर? दो सौ की। और सभी खेलों पर ही कितना है? 360 degree. सभी खेलों को कितने जगह बांटा गया? 360। तो बेटा 360 degree की वैल्यू निकाल दो, क्या होगा बेटा? 360 गुणा दो सौ, छत्तीस दूनी बहत्तर हजार, सेवेंटी टू थाउजेंड है बेटा कहीं देखो चेक करो, बिल्कुल है। D option is right, D option is right.
बहत्तर हजार। बहुत सही बेटा, बहुत सही, बहुत सही। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट देखो बेटा, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है काफी, लेकिन यहाँ आपको क्वेश्चन डायग्राम दोनों बनाने पड़ेंगे। ये जहाँ दो pie chart आते हैं ना बेटा, वहाँ पर हमें थोड़ा ज्यादा ध्यान देना होता है। और ये करा ले रहा हूं, वैसे नहीं आते, अब नहीं आते, ये 2011 में कभी पहले पूछा गया था दो pie chart वाला, लेकिन मैं करा इसलिए रहा हूं कि आप लोग थोड़ा सा सीख जाए इन चीजों को। देखो बेटा, ए क्या है? साइंस। ये आप लोग बना लो इस डायग्राम को एक बार मेरे कहने से बना लो। ए क्या है बेटा? Science, S C I E N C E, science. B क्या है? मैनेजमेंट, मैनेजमेंट। सी क्या है? आर्ट। सी क्या है? आर्ट। डी क्या है? कॉमर्स। डी क्या है? कॉमर्स। ई क्या है? कैटरिंग। ई क्या है बेटा? कैटरिंग। ई क्या है? कैटरिंग। और एफ क्या है? इंजीनियरिंग। एफ क्या है बेटा? इंजीनियरिंग। सही है, ध्यान देंगे। अब हमें ये दे रखे हैं कि कॉलेज के विभिन्न विषयों में पढ़ने वाले, कॉलेज के विभिन्न विषयों में पढ़ने वाले छात्र अभ्यर्थियों का प्रतिशत वितरण, विद्यार्थियों की कुल संख्या पांच हजार। ये जो हमें दिया है पहले वाला, ये पूरे पांच हजार total, total boy plus girl, boy plus girl, यानी पांच हजार में ये टोटल है बेटा। सेम चीज यहाँ है बेटा, ध्यान रखना। ये साइंस है, ये हमारा मैनेजमेंट है, ये हमारा आर्ट है, ये हमारा कॉमर्स है, ध्यान देंगे। ई क्या है हमारा, ध्यान देंगे, कैटरिंग। ई क्या है बेटा? कैटरिंग। और एफ क्या है हमारा? इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग। सही है। अब यहाँ पे ये टोटल लड़कियां दी हैं हमें दो हजार। ये चार्ट केवल लड़कियों के लिए, गर्ल्स के लिए। कितनी लड़कियां हैं? दो हजार। तो बेटा एक बात बताइए, लड़के प्लस लड़की पांच हजार हैं, ध्यान देना सभी बच्चे, लड़के प्लस लड़की पांच हजार, लड़कियां दो हजार, तो लड़के कितने बचे? पूरे स्कूल में लड़के और लड़की मिला के पांच हजार हैं और लड़कियां दो हजार हैं, तो लड़के कितने बचे बेटा जरा बताइए, लड़के कितने बचे? तीन हजार। बस यही बात आपको ध्यान रखनी है कि लड़के तीन हजार हैं। जब भी मैं लड़कों की बात करूंगा खुशबू, तो आप बताएंगे नेहा तीन हजार है। बेटा ये डायग्राम आपने उतार लिया एक बार, ये डायग्राम आपने उतार लिया बेटा एक बार, ये लिख लो डायग्राम पे सब चीज उतार के छोटा छोटा जल्दी से फटाफट, क्योंकि आगे मुझे ये चीज बार बार देखने से मुझे टाइम लगेगा और मैं आपसे पूछूंगा तो मुझे आप तुरंत बता देंगे। खुशबू थोड़ा ये डायग्राम बना लो बेटा एक बार जल्दी से।
बन गया, चलो बहुत अच्छा बेटा, बी रेडी प्राची, चलो बहुत अच्छा बेटा। अब मैं क्वेश्चन करता हूं बेटा आगे। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है बेटा ध्यान देंगे कि इंजीनियरिंग विषय में पढ़ने वाली लड़कियों की संख्या कितनी है। इंजीनियरिंग कौन सी है, लास्ट वाला मैंने बताया था इंजीनियरिंग, और लड़कियां कितनी है जानते हो आप, गर्ल्स कितनी है बताया था 2000। तो इंजीनियरिंग में लड़कियां कितनी पढ़ती हैं, 12%, तो 2000 का 12% निकाल दो। इंजीनियरिंग में लड़की कितनी है बेटा, बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस, यानी कि इंजीनियरिंग में जो लड़कियां हैं वो 240 हैं। है कहीं बेटा? C option is right. Engineering में लड़कियां 240 हैं बेटा। बोलो क्लियर, सभी बच्चे बोलो। Khushboo clear, Ahana clear, Prachi, Sudeep Chakraborty clear, clear. चलो नेक्स्ट ध्यान देंगे, अगला, ये अगला है बेटा ध्यान देंगे कि वह कौन सा विषय है जिसमें पढ़ने वाले लड़कों की संख्या सबसे अधिक है। लड़के, देखो बेटा यहाँ लड़के ए है, ये साइंस है, ध्यान देना सबसे ज्यादा यहाँ साइंस है बेटा। सबसे ज्यादा लड़के कहाँ पढ़ते हैं, साइंस में। यही पूछा है कि वह कौन सा विषय है जिसमें पढ़ने वाले लड़कों की संख्या सबसे अधिक है। अब यहाँ पे साइंस में टोटल बच्चे सैंतीस परसेंट है, जिसमें से बत्तीस परसेंट लड़कियां हैं। तो बेटा सबसे ज्यादा percentage किसका है, साइंस का ही है दोनों जगह। सबसे ज्यादा percentage साइंस का है, तो साइंस में पढ़ने वाले लड़के सबसे अधिक हैं। डी ऑप्शन is right. कुछ नहीं करना बेटा, साइंस में पढ़ने वाले लड़के सबसे अधिक हैं। देखो साइंस का percentage सबसे ज्यादा है, तो साइंस में पढ़ने वाले लड़के सबसे अधिक होंगे। बोलो बेटा क्लियर, सभी स्टूडेंट बोलेंगे बेटा क्लियर। सुदीप, हिमांशु कुमार, हिमांशु वर्मा, मधु, प्राची, एकदम क्लियर। चलो बेटा नेक्स्ट, अगला क्या है देखो ध्यान दो, अगला क्या है, ये है प्रबंध विषय में अध्ययन करने वाले लड़कों का प्रतिशत उस विषय में अध्ययन करने वाले छात्रों की कुल संख्या की तुलना में कितना है। ध्यान देंगे बेटा, ध्यान दो, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट की बात हो रही है। कौन सा है मैनेजमेंट, ये बताया था बी, बी बताया था मैनेजमेंट, मैंने बी बताया था मैनेजमेंट। ये टोटल बॉयज प्लस गर्ल कितने हैं, पांच हजार, और गर्ल्स कितनी है दो हजार। तो बॉयज प्लस गर्ल मैनेजमेंट में कितने हो गए, बॉयज प्लस गर्ल पांच हजार में से दस परसेंट, पांच हजार का दस परसेंट, जीरो खत्म। कितना आ गया बेटा? बॉयज प्लस गर्ल पांच सौ, पांच सौ। गर्ल कितनी हो गई ध्यान देंगे, गर्ल लड़कियां कितनी है बेटा? दो हजार है, दो हजार का आठ परसेंट, दो हजार का आठ परसेंट, आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ, एक सौ साठ लड़कियां हैं। अब पांच लड़के और लड़की दोनों मिला के पांच सौ हैं बेटा, और ध्यान देंगे यहाँ पे लड़कियां कितनी एक सौ साठ, तो लड़के कितने बचेंगे बेटा? पांच सौ में से एक सौ साठ घटा दो, पांच सौ में से एक सौ साठ, जीरो, दस में से छह गई तो चार, तीन सौ चालीस। पूछा क्या है कि प्रबंध विषय में मैनेजमेंट में अध्ययन करने वाले लड़कों का प्रतिशत, उस विषय में अध्ययन करने वाले <clears throat> सभी छात्रों का संख्या का कुल कितने परसेंट है? टोटल पांच सौ है। ये पूछा है कि तीन सौ चालीस लड़के हैं, तीन सौ चालीस पांच सौ का कितने परसेंट है? तीन सौ चालीस पांच सौ का कितने परसेंट है? पांच छिंग तीस, पांच अट्ठे चालीस, अड़सठ percent, sixty eight percent, sixty eight percent. A option is right. हाँ बेटा क्लियर, हिमांशु वर्मा बेटा क्लियर। देखो the percentage of the boys studying in management discipline comparing to the total number of student studying in that discipline. <clears throat> Ahana देखो बेटा, यानी कि बॉयज प्लस गर्ल टोटल कितने हैं मैनेजमेंट में? दस परसेंट। पांच हजार का दस परसेंट निकाला बेटा हमने। हाँ बेटा खुशबू, मैंने क्या बोला कि percentage of the boys studying in management discipline compare the total number of student studying in the discipline. Total number of student कितने हो गए मैनेजमेंट में? पांच सौ, बॉयज प्लस गर्ल पांच हजार का दस परसेंट, ठीक है। अब लड़कियां कितनी हो गई बेटा मैनेजमेंट में? दो हजार का आठ परसेंट, एक सौ साठ। अब लड़के पांच हजार में से एक सौ साठ लड़कियां घटा, पांच सौ में से एक सौ साठ लड़की घटा दो, लड़के बच्चे तीन सौ चालीस। तो ये पूछा है कि ये लड़के जो है हमारे मैनेजमेंट में उसी डिसिप्लिन में टोटल बच्चों का कितने परसेंट है? तीन सौ चालीस पांच सौ का, तीन सौ चालीस पांच सौ का टोटल पांच सौ थे ना, पांच सौ का कितने परसेंट है? Sixty eight percent. बोलो बेटा खुशबू, खुशबू, आहना सिंह, जल्दी बोलो बेटा, एकदम क्लियर, एकदम क्लियर है गुरुजी, सभी बोलो भैया क्लियर, हिमांशु वर्मा क्लियर। अगला क्वेश्चन देखो, बड़ा अच्छा क्वेश्चन।
खान पान विषय में अध्ययन कॉलेज में छात्रों की कुल संख्या की तुलना में कितना है? खान पान विषय में अध्ययन कॉलेज में छात्रों की कुल संख्या की तुलना में कितना है? ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट। खान पान, खान पान क्या बताया था बताना बेटा? खान पान मतलब कैटरिंग, बताओ कौन सा था कैटरिंग? डायग्राम बताओ, डायग्राम में कैटरिंग कौन सा बताया था मैंने? शायद डायग्राम कैटरिंग में मेरे ख्याल में ये था, ई था। कैटरिंग में मेरे ख्याल में ई था, गलत तो नहीं कह रहा बेटा? ई, बिल्कुल सही खुशबू। छात्रों की कुल संख्या की तुलना में कितना है? खान पान विषय में अध्ययन, ये क्या है? The percentage of number of girls, number of girls in the catering discipline comparing to the total number of student in the college. Oh, total number of student in the college, लड़कियाँ कितनी है कैटरिंग में? दस परसेंट, और लड़कियाँ कितनी? दो हजार। दो हजार, ध्यान देंगे, लड़कियाँ हैं दो हजार का दस परसेंट बट्टे सौ, ये खत्म दो सौ, दो सौ, ठीक है। अब ये दो सौ टोटल बच्चे कितने हैं? बॉयज प्लस गर्ल पांच हजार। ये दो सौ पांच हजार का कितने परसेंट है ये पूछा है। दो सौ पांच हजार का कितने परसेंट है? चार परसेंट। चार परसेंट लड़कियाँ कैटरिंग में हैं, चार percent. C option is right, C option is right, बिल्कुल सही सुदीप चक्रवर्ती, बिल्कुल सही सुदीप चक्रवर्ती। बोलो बेटा क्लियर, क्लियर बेटा? नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा, एकदम क्लियर सर, एकदम क्लियर, thank you बेटा, thank you, done sir, done Prachi, done. Next question Prachi. देखो अब बेटा हमें ये दिया है, ये अलग अलग हमें क्या दिया है कि the pie chart given show some automobile parts manufactured by an automobile company at its Pune and Nagpur plant in the year 2009. Study the pie chart and answer the questions. ध्यान देंगे बेटा, बड़ा अच्छा। ये नागपुर का प्लांट है, ये पुणे का प्लांट है। नागपुर के प्लांट में ट्यूब बनते हैं बेटा 25%, टायर 32%, हॉर्न 3%, लाइट 26%, गियर बॉक्स बेटा 14%। पुणे के प्लांट में बेटा टायर बनते हैं 30%, लाइट बनती है 20%, गियर बॉक्स 15%, हॉर्न 7% और ट्यूब बनते हैं बेटा 28%। ये हमें अलग-अलग दोनों प्लांट दिए हैं। क्वेश्चन पढ़ने हैं बेटा और आंसर देने हैं। ध्यान दो, समझो क्या दिया है। यदि नागपुर के प्लांट में, ध्यान देना, नागपुर संयंत्र में 8 लाख टायर बनाए गए, नागपुर एरा, देखो नागपुर एरा, ये 32% की वैल्यू, 8 लाख टायर बनाए गए, 32% टायर है बेटा, यहाँ पे 8 लाख टायर बनाए गए। तो इस यंत्र द्वारा कितने भोंपू उत्पादित किए गए? भोंपू कितना है? 3। ये बेटा भोंपू हॉर्न, इस यंत्र द्वारा कितने भोंपू बनाए गए, यानी 3% की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ से 1% की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा? 8 लाख बट्टे बत्तीस, आठ से काटेंगे एक लाख, चार से चार से चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, पच्चीस हजार, पच्चीस हजार, ठीक है। अब बेटा हमें कितनी की वैल्यू निकालनी है, तीन परसेंट की, भोंपू तीन परसेंट बनना है, तो पच्चीस हजार गुणा तीन, पच्चीस हजार गुणा तीन, पच्चीस तिया कितना हो गया बेटा, पिचहत्तर हजार। देख रहे हैं आप, पिचहत्तर हजार है कहीं बेटा, पिचहत्तर हजार, सी ऑप्शन इज राइट, पिचहत्तर हजार। बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो क्लियर, पिचहत्तर हजार, पिचहत्तर हजार बेटा क्लियर। देखो ध्यान दो दोबारा हिमांशु वर्मा जी, बत्तीस परसेंट टायर बनाए गए यहाँ पे नागपुर प्लांट में, ये किसके बराबर है बेटा, आठ लाख टायर के बराबर। बत्तीस परसेंट की वैल्यू आठ लाख के बराबर, एक परसेंट की वैल्यू निकाली आठ लाख बट्टे बत्तीस, तो बेटा ये आ जाएगा हमारा, काट पीट किया हमने, कितना आया हमारा पच्चीस हजार। एक परसेंट की वैल्यू पच्चीस हजार है बेटा, और तीन परसेंट भोंपू बनाए गए। ये पूछा कितने भोंपू बनाए गए, हॉर्न तीन परसेंट, पच्चीस हजार गुणा तीन पिचहत्तर हजार, पिचहत्तर हजार। बोलो हिमांशु वर्मा, क्लियर हिमांशु वर्मा, एकदम क्लियर। चलो एकदम क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान देंगे कि पुणे संयंत्र में कितने परसेंट अधिक ट्यूब नागपुर संयंत्र की तुलना में उत्पादित किए गए। पुणे में ट्यूब, यहाँ ट्यूब कितने हैं अट्ठाईस परसेंट, यहाँ ट्यूब कितने हैं पच्चीस परसेंट। तो पुणे प्लांट में नागपुर प्लांट से कितने अधिक ट्यूब बनाए गए, अट्ठाईस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट कितना हो जाएगा बेटा, तीन परसेंट है कहीं बेटा आंसर, तीन percent. D option is right, D option is right. You are, you are great leader in mathematics. Thank you बेटा, thank you Prachi, thank you Prachi. तीन परसेंट। आहाना सिंह क्लियर, बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो क्लियर, सभी स्टूडेंट बोलेंगे बेटा clear. Madhu clear, Madhu clear, Khushboo clear. चलो नेक्स्ट बेटा ध्यान दो, देखो ये है नागपुर तथा पुणे के संयंत्रों द्वारा उत्पादित भोंपुओं की संख्या कितनी है। नागपुर में कितने भोंपू हैं बेटा, तीन परसेंट, और बेटा पुणे में कितने भोंपू हैं, सात परसेंट। इनकी संख्या का अनुपात पूछा है, जो रेशो इनके percentage का होगा वही बेटा इनकी संख्या का होगा। थ्री रेशो सेवन, तीन अनुपात सात है कहीं बेटा, बिल्कुल है। A option is right, A option is right.
बेटा टेलीग्राम ग्रुप पे आप जुड़े हुए हैं, मैं टेलीग्राम ग्रुप पे हूँ हिमांशु वर्मा, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे हैं, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए बेटा, मैं टेलीग्राम ग्रुप पे हूँ बेटा, आप तुरंत पूछिए मैं देख लूँगा बेटा, ठीक है। मेरे भगवती सर के टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइए बेटा, Safalta class का ही एक टेलीग्राम चैनल है हमारा भगवती सर के नाम से, उस पर सब जुड़ जाइए। अच्छा मुझे एक बात बात पूछनी है आप लोगों से, बताओगे यदि मैं संडे में आपकी क्लास लगा दूँ दो घंटे की तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है बेटा किसी को? यदि मैं संडे में दो घंटे की क्लास लगा दूँ तो कोई किसी को प्रॉब्लम तो नहीं है बेटा? No problem sir, no problem sir, no problem, no problem. हाँ तो बेटा मैं इस संडे की आपकी क्लास लगा सकता हूँ दो घंटे की, ध्यान रखना। कोई बच्चा अपना प्लान मत करना कहीं जाने का बेटा। मॉर्निंग में तो नहीं बेटा, मॉर्निंग में, मॉर्निंग में लगा सकता हूँ, फिर बारह बजे से लगेगी, लगेगी तो मॉर्निंग में, आफ्टरनून में ही लग पाएगी बेटा, क्योंकि नौ से ग्यारह मेरी साढ़े ग्यारह से लगा सकता हूँ ज्यादा ज्यादा। बेटा टेलीग्राम डाउनलोड करना होता है हिमांशु वर्मा, और अपने आप उसमें ऐड हो जाते हैं। चलो चलो देख लेंगे हिमांशु बेटा, कोई बात नहीं। लो नेक्स्ट बेटा, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, ये दिया है बेटा टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय हमारे आठ सौ हैं। टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय कितने बेटा, आठ सौ। ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट। अब इसमें the detail of percentage of employee working in various department in an organization and number of males among them, total number of employee eight hundred. सब बच्चे ध्यान देंगे। अकाउंट डिपार्टमेंट में सोलह परसेंट एम्प्लॉय काम करते हैं, प्रोडक्शन में पैंतीस परसेंट, एच आर में बीस परसेंट, I T में बीस परसेंट और मार्केटिंग में चौबीस परसेंट। नंबर ऑफ मेल हमें दे रखे हैं, प्रोडक्शन में नंबर ऑफ मेल दो सौ पैंतालीस है, एचआर डिपार्टमेंट में नंबर ऑफ मेल्स बारह हैं, IT में चौहत्तर हैं, मार्केटिंग में एक सौ पैंसठ हैं, अकाउंट डिपार्टमेंट में बेटा नाइन्टी थ्री हैं, नाइन्टी थ्री हैं। अब बेटा क्वेश्चन को आराम से धीमे पढ़ना है, आपको क्या बात ध्यान रखनी है कि हमारे टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय आठ सौ हैं, टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय हमारे पास कितने हैं, आठ सौ हैं। एचआर विभाग में कार्यरत महिलाएँ, एचआर तथा विभाग में कार्यरत कुल कर्मचारियों की संख्या का अनुपात, the respective ratio between the number of female working in HR department, the total number of employee working in the HR department. HR में जितनी महिलाएँ काम करती हैं उनका एचआर के सभी कर्मचारियों से क्या अनुपात होगा? तो बेटा एचआर में, एचआर में कितने कर्मचारी हैं, केवल पांच परसेंट। तो बेटा टोटल हमने बताया था आठ सौ है, टोटल कर्मचारी आठ सौ हैं, तो एचआर में कितने हो गए, आठ सौ का पाँच परसेंट बट्टे सौ, कितना हो गया बेटा? चालीस। चालीस आदमी एचआर में है। अब एचआर में मेल कितने हैं? बारह। तो बेटा एचआर में फीमेल कितने हो गए? चालीस में से हमने बारह माइनस किया, चालीस में से बारह माइनस किया, कितने हुए बेटा? अट्ठाईस। अट्ठाईस हमारी फेमो फीमेल हुई। हमें क्या पूछा है? फीमेल का अनुपात total number employee in HR अट्ठाईस अनुपात चालीस। महिलाएँ हो गई अट्ठाईस और टोटल एम्प्लॉय हो गए एचआर में चालीस। चार से काटेंगे सात, चार से काटेंगे दस, सेवन रेशो टेन, सात अनुपात दस। A option is right, A option is right. बोलो बेटा हिमांशु, जल्दी बोलो। हिमांशु कुमार, हिमांशु वर्मा, आहाना, अभिषेक, राजू, रोहन, क्लियर क्लियर। बहुत अच्छा अभिषेक, अभिषेक बहुत अच्छा बेटा। आप सभी टेलीग्राम ज्वाइन जरूर करो, भगवती सर के नाम से है बेटा मेरा, सफलता ऐप उस पर ही है। आप मेरे फेसबुक के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो बेटा क्लियर। सुदीप चक्रवर्ती ज्वाइन है, बहुत अच्छा सुदीप। बोलो बेटा सभी बच्चे बोलो क्लियर। चलो नेक्स्ट बेटा ध्यान दो। तो संडे की क्लास के लिए सभी बच्चे राजी हैं, बहुत अच्छा बेटा ध्यान दो। मार्केटिंग विभाग में काम करने वाले आदमियों की संख्या, मार्केटिंग विभाग में कार्यरत कुल कर्मचारियों की संख्या की कितनी है? तो मार्केटिंग में कितने हैं? देखो मार्केटिंग में बेटा, मार्केटिंग टोटल 800 है, 800 का मार्केटिंग में कितने बेटा? 24, 800 का 24 परसेंट बट्टे 100, दो जीरो खत्म, आठ चौक बत्तीस, आठ दूनी एक सौ बानवे है। और टोटल कर्मचारी, टोटल कर्मचारी, हाँ भाई ध्यान दो, एक सौ बानवे, वन नाइनटी टू किसमें है? मार्केटिंग में। और यह मार्केटिंग में कितने आदमी है बेटा? एक सौ पैंसठ। तो ये पूछा है कि ये एक सौ पैंसठ, एक सौ बानवे का कितने परसेंट है? एक सौ पैंसठ, एक सौ बानवे का कितने परसेंट है? ये हो गया एक सौ पैंसठ, एक सौ बानवे का कितने परसेंट है? समझो, ध्यान दो बेटा। काटपीट करेंगे, कैसे काटपीट करेंगे जरा बताइए, जरा बताइए कैसे काटपीट करेंगे, कितना आंसर आएगा?
चार से कट गया पच्चीस, देख रहे हैं, चार चौक सोलह, चार अट्ठे बत्तीस, अड़तालीस। अब यहाँ बेटा मैं आपको बताऊं, यहाँ मैं इसको पचास कर लूं, पच्चीस दूनी पचास, दो अट्ठे सोलह, पच्चीस दूनी पचास, दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, लगभग बयासी के आसपास पहुंच जाएंगे, चौरासी। देखो कैसे करते हैं, ये हमने एक सौ पैंसठ है हमारा, ठीक है, इसको मैंने पचास कर लिया, ठीक है, ये पच्चीस है, पच्चीस दूनी पचास, दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, बयासी पॉइंट पांच से अगला जो भी हो आंसर लगा दो, लगभग चौरासी परसेंट, चौरासी आएगा, छियासी आएगा, हाँ ना, एक बार चेक कर लो बेटा, चौरासी आना चाहिए मेरे हिसाब से, एक बार बेटा चेक करो, चौरासी आना चाहिए, चौरासी आना चाहिए बेटा, एक बार चेक कर लेना बेटा ठीक से कैलकुलेशन। मैं तो बस जल्दी जल्द मतलब कैल, शॉर्ट कैलकुलेशन के लिए क्या करता हूं, यहाँ पचास बना लो, पच्चीस दूनी पचास, दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, एट्टी टू पॉइंट फाइव से अगला जो होगा पचास कहां से बेटा, कैलकुलेशन शॉर्ट करने के लिए, कैलकुलेशन शॉर्ट करने के लिए बेटा, कैलकुलेशन शॉर्ट करने के लिए बेटा 86 होगा बेटा। चलो तो 86 देख लेते हैं, 86 होगा तो 86 कर लो बेटा, नो प्रॉब्लम। एक बार देखो ये हमारा कितना आया बेटा, ये हमारा 165 इंटू ट्वेंटी फाइव, फोर्टी एट आया बेटा। इसको हम काटेंगे 48 से, कटेगा किसी से नहीं कटेगा बेटा। 80 कितना आ रहा है एग्जैक्ट, डिवाइड किया आपने अप्रोक्स, हिमांशु वर्मा आपने डिवाइड किया बेटा इसको, कितना आया बेटा, कितना आया आपने डिवाइड किया तो कितना आया, 85.96। ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, 85.9691, तो इसको हम 86% लिख देंगे बेटा, 86%। चलो बेटा नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा ध्यान देंगे अगला क्या है, IT विभाग में कार्यरत कुल महिलाओं की संख्या कुल कर्मचारियों की संख्या का कितने परसेंट है। IT विभाग में the percentage of female working in IT department to the total number of employee working in the organisation. IT, IT में ध्यान देंगे कितनी महिलाएं, पहले निकालिए। IT में टोटल कर्मचारी कितने हो गए, IT में टोटल 800 है, 800 का 20%, 800 का 20% कितना हो गया, आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ। देख रहे हैं बेटा 160, IT में 160 हो गई। अब IT में यहाँ कितने आदमी हैं, 74, तो बेटा गर्ल्स कितनी हो गई, 160 माइनस चौहत्तर, दस में से चार गए छह, पंद्रह में से सात गए आठ, छियासी। टोटल कर्मचारियों का, टोटल कर्मचारी कितने बेटा 800, 800 का 86 कितने परसेंट है, कट गया आठ एकम आठ, ना जाने की जीरो, आठ सत्ते छप्पन, ten point seven five, ten point seven five percent है बेटा। B option is right.
बी ऑप्शन इज राइट बेटा। बोलो क्लियर? बिल्कुल सही आहाना, 10.75%, एकदम क्लियर। सभी स्टूडेंट बोलो बेटा जल्दी जल्दी क्लियर। एक एक बच्चा बोलेगा बेटा क्लियर, हर बच्चा बोलेगा बेटा क्लियर, एकदम क्लियर। चलो बहुत अच्छा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ध्यान देंगे। मार्केटिंग विभाग में कार्यरत पुरुषों तथा औरतों की संख्या का अनुपात क्या होगा? मार्केटिंग पहले निकाल चुका हूं बेटा, यदि आपको थोड़ा सा ध्यान होगा तो मार्केटिंग के बारे में पहले निकाल चुका हूं मैं। मार्केटिंग में कुल कितने हैं? एक सौ बानवे। मार्केटिंग में एक सौ बानवे हैं टोटल, और एक सौ पैंसठ इसमें आदमी है। मार्केटिंग में टोटल आदमी है एक सौ बानवे, एक सौ बानवे, और मार्केटिंग में एक सौ पैंसठ क्या है, ये हमारे पुरुष हैं। तो फीमेल इतनी हो गई बेटा, फीमेल इतनी हो गई, कितनी ध्यान देंगे, बारह में से पांच गए सात, आठ में से छह गए दो, सत्ताईस। क्या पूछा है? मार्केटिंग विभाग में कार्यरत पुरुषों की तथा औरतों की संख्या का अनुपात। पुरुष कितने मार्केटिंग में? एक सौ पैंसठ, और ये महिला कितनी है बेटा? सत्ताईस। तीन से काटो, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, तीन निम सत्ताईस, पचपन अनुपात नौ, पचपन अनुपात नौ। बोलो बेटा क्लियर? 55 रेशो नाइन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है वास्तव में। तो ये हर तरह का क्वेश्चन बेटा आपको आना चाहिए। ये हमारा pie chart विद, ये देख रहे हैं आप, रेशो वाले क्वेश्चन के साथ हो गया, दो pie chart वाले क्वेश्चन हो गए। जिस जिस तरह के क्वेश्चन बेटा एसएससी के एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी क्वेश्चन बेटा आपको कराए जा रहे हैं, चाहे तो वो सीजीएल का हो, चाहे वो सीएचएसएल का हो, चाहे वो सीपीओएसआई का हो, चाहे बेटा वो एमटीएस का हो। बोलो क्लियर? सभी बच्चे बोलिए बेटा क्लियर। अब बेटा हमारा यह क्या आ गया, हमारा ये आ गया bar graph. Study the bar diagram given below carefully and answer the following question based on it. ये कंट्री देश दिए हैं, England, Sweden, New Zealand, Germany, India और China. Birth rate per thousand, England का बर्थ रेट बीस है बेटा, स्वीडन का पंद्रह है, न्यूजीलैंड का तीस है, जर्मनी का सोलह है, इंडिया का तैतीस है और चाइना का चालीस है। ये अलग अलग हमें बर्थ रेट दिए हैं पर थाउजेंड, हजारों में। क्वेश्चन पढ़ना है और बेटा हमें आंसर देना है। ध्यान देंगे, किस देश की जन्म दर जर्मनी की जन्म दर से पच्चीस परसेंट अधिक है? किस देश की जन्म दर जर्मनी की जन्म दर से पच्चीस परसेंट अधिक है? अब देखो जर्मनी पे आइए सीधे, आप जर्मनी पे आइए सीधे, जर्मनी की कितनी है? सोलह, आप देख रहे हैं, सोलह से पच्चीस परसेंट अधिक, सोलह प्लस सोलह का पच्चीस परसेंट, सोलह प्लस सोलह का पच्चीस परसेंट, पच्चीस चौका सौ, चार चौक सोलह, सोलह से चार ज्यादा यानी कि बीस परसेंट। और बीस परसेंट किस देश की जन्म दर है देख रहे हैं आप? इंग्लैंड की जन्म दर है बेटा बीस परसेंट। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? इंग्लैंड।
England है कहीं बेटा? बिल्कुल है। C option is right, C option is right, बिल्कुल आहाना। सुदीप चक्रवर्ती बिल्कुल सही बेटा, सुदीप चक्रवर्ती बिल्कुल सही बेटा। बोलो क्लियर, सभी बच्चे बोलेंगे। बस स्पीड, मोशन, गति। एग्जाम का दूसरा नाम बेटा मोशन है, गति है। किस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यदि उन पर आपकी पकड़ बहुत अच्छी है तो आप एग्जाम में आराम से क्वालिफाई कर लेंगे। एग्जाम को क्वालिफाई करने में बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि सिलेबस जो आप देखेंगे एसएससी का, चाहे वो सीएचएसएल का हो, चाहे सीजीएल का हो, चाहे एमटीएस का हो, सेम सिलेबस है बेटा। तो इसीलिए आपको बस क्वेश्चन पे अपनी अच्छी पकड़ बनानी है। ध्यान देंगे नेक्स्ट बेटा, अगला कि the birth rate of India is what percent of the birth rate of England. ध्यान देंगे बेटा, भारत की जन्म दर इंग्लैंड की जन्म दर का कितने परसेंट है? भारत की जन्म दर कितनी है देख रहे हैं आप, 33, इंग्लैंड की कितनी है 20। ये पूछा गया है कि 33 20 का कितने परसेंट है, 33 20 का कितने परसेंट है। ध्यान देंगे, 20 पंजे सौ, पांच तिया पंद्रह, पांच तिया पंद्रह और एक सोलह, एक सौ पैंसठ परसेंट, एक सौ पैंसठ परसेंट है बेटा कहीं एक सौ परसेंट पर पैंसठ परसेंट बिल्कुल है। A option is right. ये पूछा गया कि भारत की जन्म दर इंग्लैंड की जन्म दर का कितने परसेंट है। भारत की कितनी है 33, इंग्लैंड की कितनी है 20, 33 20 का कितने परसेंट है बेटा, एक सौ पैंसठ परसेंट। किसी भी परीक्षा को, किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए दो चीज बहुत जरूरी हैं, एक साइंटिफिक फीडबैक प्लस एक गाइडेंस। गाइडेंस और साइंटिफिक फीडबैक आपके पास है तो आप निश्चित रूप से एग्जाम पास कर जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं। और एक निरंतर अभ्यास बहुत जरूरी है जो हमें आगे पहुंचाता है, आगे तक ले जाता है। किसी एग्जाम को पास करने में निरंतर अभ्यास, कंटिन्यूअस प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, इसीलिए लगातार पढ़ते रहिए। Safalta class के यूट्यूब चैनल पर भी आप अपनी विजिट करेंगे और देखेंगे वहां बहुत सारी क्लासेस चलती हैं और वहां अपने जो कोर्सेज हैं उनकी क्लास ले सकते हैं। हाँ बेटा कर सकते हैं हिमांशु, टेलीग्राम पर बिल्कुल कर सकते हैं, टेलीग्राम पर हिमांशु नो प्रॉब्लम, बिल्कुल कर सकते हैं। तो मैंने आपको आज कितने क्वेश्चन कराए, 30 क्वेश्चन कराए बेटा। कितने देखो हमने कम टाइम में मात्र 60 मिनट में आपको हमने 30 क्वेश्चन कराए, और इसका मतलब है कि एक क्वेश्चन को हमने 2 मिनट दिया और समझाया है भी ठीक से। एक एक क्वेश्चन को आपको मैंने दो दो तीन तीन बार समझाया है। तो बस आपको यही बात मेरी ध्यान रखनी है कि किस तरह में, किस तरह हमें एग्जाम में क्वेश्चन को हिट करना है, किस तरह तुरंत हमें समझना है। यदि क्वेश्चन का टाइप चेंज होगा तो हमारा माइंड तुरंत चेंज होना चाहिए कि जिस अकॉर्डिंग हमारा क्वेश्चन है उसी के अकॉर्डिंग बेटा हमारा दिमाग चलना चाहिए, तो हम इजीली एग्जाम पास कर जाते हैं। यानी कि ध्यान देंगे, मैं क्या बोल रहा हूं आपसे कि एग्जाम पास करने की सबसे इंपॉर्टेंट चीज केवल और केवल प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस में भी बेटा जिस तरह के क्वेश्चन डाइवर्ट होते हैं उसी तरह से हमारा दिमाग डाइवर्ट होगा तो हम इजीली एग्जाम में सफलता हासिल करेंगे। तो आज की क्लास में यहीं ओवर करता हूं। थैंक यू, धन्यवाद।